नमस्कार दोस्तों, मैं धर्मेंद्र प्रताप सिंह, आप देख रहे हैं अपना चैनल फरीदाबाद लेटेस्ट न्यूज़। आज हम और आप चर्चा करेंगे। चर्चा में आप लोग आमंत्रित हैं। कमेंट बॉक्स में आप लोग अपनी रिएक्शन दे सकते हैं। ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ये हमारे फरीदाबाद के लिए है। जैसा कि आपको पता है, हमारे जो सांसद हैं कृष्णपाल गुर्जर, आप लोगों ने उन्हें छः लाख अड़तीस हज़ार वोटों से जिताया था। छः लाख अड़तीस हज़ार वोटों से जिताया था। जब लोकसभा चुनाव हुए थे पिछली बार, तो हमारे जो सांसद हैं कृष्णपाल गुर्जर, उनको आप लोगों ने छः दशमलव अड़तीस लाख यानी छः लाख अड़तीस हज़ार वोटों से जिताया था। भारी भरकम वोटों से आपने जिताया था और हमारे जो देश में तीसरे नंबर पर उनकी जीत हुई थी अच्छे मार्जिन से। तो बहुत अच्छी बात है, आपने उन्हें बहुत <clears throat> ज़्यादा वोटों से जिताया। तो अभी क्या है, जो कृष्णपाल गुर्जर हैं वो सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता राज्य मंत्री हैं। अगर इंग्लिश में बोलें तो ministry ministry minister of social justice and empowerment, minister of social justice and empowerment जो हमारे कृष्णपाल गुर्जर हैं वो राज्य मंत्री हैं। लेकिन अगर आप लोग चाहें तो उनका प्रमोशन भी हो सकता है, क्योंकि बॉस की कुर्सी खाली है। आपको बता दें, जो यूनियन मिनिस्टर हैं थावरचंद गहलोत थे, मतलब वो राज्यपाल बन गए हैं कर्नाटका के, तो वो बॉस थे। और तीन राज्य मंत्री हैं जो उनके अंडर में काम करते हैं, जिसमें हैं कृष्णपाल गुर्जर, रामदास अठावले और रतन लाल कटारिया। ये तीन मंत्री हैं, राज्य मंत्री हैं जो उनके अंडर में काम करते हैं। और इनके बॉस थे थावरचंद गहलोत, जो अब हरिया कर्नाटका के राज्यपाल बन गए। तो कुर्सी खाली है। अब आप क्या चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि जो फरीदाबाद के सांसद हैं और राज्य मंत्री भी हैं, क्या उनको केंद्रीय मंत्री बनना चाहिए? क्योंकि आपने उन्हें छः लाख अड़तीस हज़ार वोटों से जिताया था। अगर आप लोग चाहें, अगर आप लोग डिमांड करें, अगर आपको लगता है कि कृष्णपाल गुर्जर बहुत अच्छा काम करते हैं, फरीदाबाद का डेवलपमेंट किया है, बिजली, पानी, सीवर, रोड, इनकी समस्याओं का समाधान किया है और आपकी समस्याओं का समाधान किया है, अगर आपको लगता है कि फरीदाबाद में डेवलपमेंट हुआ है, विकास की गंगा बह रही है हर तरफ, हर तरफ रोड, सीवर, की समस्या नहीं है, सबको पानी मिल रहा है, बिजली मिल रहा है, सबकी समस्याओं का समाधान हो रहा है। अगर आपको लगता है तो आप लोग डिमांड कर सकते हैं मोदी जी से, क्योंकि अभी शाम साढ़े पाँच बजे, कितने बजे है? साढ़े पाँच बजे, साढ़े पाँच बजे शपथ ग्रहण समारोह है, जिसमें जो मंत्री हैं शपथ लेंगे और कई लोगों का प्रमोशन होगा, कई लोगों का डिमोशन भी हो सकता है और कई लोगों का मंत्री पद छीना भी जा सकता है। अगर आप लोग चाहें, अगर आप डिमांड करें, कृष्ण पाल गुर्जर का समर्थन करें, <clears throat> अगर आपको उनका काम अच्छा लगता है, क्योंकि फरीदाबाद में आप लोगों ने ही उन्हें छः दशमलव अड़तीस लाख वोटों से जिताया था, भारी भरकम मार्जिन से आपने जिताया था, तो अगर आप लोग चाहेंगे तो हो सकता है मोदी जी उन्हें यूनियन मिनिस्टर बना दें, और अगर ऐसा हुआ तो फरीदाबाद के लिए तो अच्छी बात होगी। तो ये चर्चा है, मैं ये नहीं चाहता, मैं ये एक पत्रकार होने के नाते मैं नहीं कहता कि आप किसी का समर्थन करो, ये एक चर्चा है। मैं आपसे पूछ रहा हूँ सवाल कि आप लोग चाहते हो ऐसा? आप लोग चाहते हो? क्या आपको ऐसा लगता है फरीदाबाद में बहुत बढ़िया डेवलपमेंट है? क्या आपको लगता है कि फरीदाबाद में करप्शन नहीं है? क्या आपको लगता है कि सबको बिजली पानी मिलती है? क्या आपको लगता है कि फरीदाबाद की सड़कें अच्छी हैं? क्या आपको लगता है कि फरीदाबाद नगर निगम अच्छा काम कर रहा है? क्योंकि बॉस तो कृष्ण पाल गुर्जर ही हैं हमारे फरीदाबाद के, मंत्री भी हैं, सांसद भी हैं और सबसे पावरफुल हैं फरीदाबाद में। तो अगर आप लोग चाहेंगे, डिमांड करेंगे, मोदी सरकार से मांग करेंगे, तो हो सकता है आपकी मांग मंजूर हो जाए, क्योंकि बॉस की कुर्सी खाली है। जो बॉस हैं थावरचंद गहलोत जी, जो अब गवर्नर हो चुके हैं, कुर्सी खाली है। अब कुर्सी खाली है तो तीन को हो सकता है मौका मिल जाए, जिसमें कृष्ण पाल गुर्जर जी हैं, रामदास अठावले जी हैं, रतन लाल कटारिया जी हैं। तीन लोग हैं जो राज्य मंत्री हैं और इनके बॉस थे थावरचंद गहलोत जी। अब कुछ कमेंट्स पढ़ते हैं। <clears throat> Comments क्या पढ़ें? कमेंट्स तो मोदी जी पढ़ेंगे, कमेंट्स तो मोदी जी पढ़ेंगे, मैं नहीं पढ़ूंगा। आप लोग यहाँ पर जो है अपनी मांग कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में, आप क्या चाहते हैं? क्या आपको लगता है अच्छा काम हो रहा है फरीदाबाद में, डेवलपमेंट हो रहा है? क्योंकि आपने छः दशमलव अड़तीस लाख वोटों से जिताया था, इतने वोट कम तो होते नहीं हैं। आपने एक तरफा वोट दिया था, तो आपने सोचा होगा कि बहुत बढ़िया डेवलपमेंट होगा, सबको बिजली मिलेगी, पानी मिलेगी, सीवर की समस्या नहीं होगी, अच्छी रोड होगी, डेवलपमेंट होगा, आपकी समस्याओं का समाधान होगा। तो आपने यही सोच के आपने वोट वोट दिया होगा लोकसभा चुनाव में। अब बॉस की कुर्सी खाली है, जो बॉस हैं थावरचंद गहलोत, उनकी कुर्सी खाली है और कुर्सी पे आप अगर चाहें तो यहाँ पर अपने कृष्णपाल गुर्जर जी जी को भी आप बिठा सकते हैं, अगर आप चाहें तो।
कमेंट बॉक्स में आप लोग बता सकते हैं कि आपके यहाँ कौन कौन से काम हुए हैं, आपको उनका कौन सा काम पसंद आया, आपकी किन समस्याओं का समाधान हुआ, आपको बिजली मिल रही है प्रॉपर, पानी मिल रहा है प्रॉपर, साफ़ सफाई हो रही है आपके आसपास, जो पार्क है उनका मेंटेनेंस हो रहा है कि नहीं, रोड का मेंटेनेंस हो रहा है कि नहीं, ये सब आप खुद एनालाइज कीजिए, उसके बाद कमेंट बॉक्स में बताइए। और मोदी जी को आप संदेश भेजिए कि कृष्ण कृष्ण पाल गुर्जर को केंद्रीय मंत्री बनाया जाए इंडिपेंडेंट चार्ज के साथ। अभी तो वो जो है थावरचंद गहलोत उनके अंडर में काम करते थे ना, अभी तो आधे मंत्री थे, राज्य मंत्री पद जो है छोटा होता है राज्य मंत्री का, और यूनियन मिनिस्टर का पद बहुत बड़ा होता है। उनके अंडर में तीन काम करते हैं, तीन मंत्री, जिसमें कृष्ण पाल गुर्जर, रामदास अठावले और रतन लाल कटारिया जी, तीन राज्य मंत्री हैं। अब मैं ये वीडियो क्लोज़ करूंगा और आप लोग ज़रूर मोदी जी से मांग कीजिए अगर आपको लगता है कि कृष्ण पाल गुर्जर जी का प्रमोशन होना चाहिए, अगर आपको लगता है तो। वीडियो क्लोज़ करता हूँ। नमस्कार, जय हिंद।